तो आप अपिश्ट हेलो एवरीवन मैं उमांग खोकर जैसा कि लॉक्डाउन चल ही रहा है मैंने इस लॉक्डाउन पीरिड में अपनी हॉबी जको पिक अप किया उस मेरी हॉबी में सबसे जो मेरी फेविरेट रही है वो है पेंटिंग तो मैंने इस टाइम को करने के लिए इंडिया की फोक पेंटिंग को बनाने का डिसिजन लिया तो उन में से मैंने जो पहली पेंटिंग बनाई है वो है मधुबनी पेंटिंग सबसे पहले मैं आपको यह बताना चाहूंगी कि जो मधुबनी पेंटिंग है इनकी क्या खासियत है यह कहां बनाई ज जाती थी उस और ये पेंटिंग्स जो है ये हमारा जो पूरा तेराई रीजन जो है नेपाल तक एड्जॉइनिंग वाला एरिया उस पूरे एरिया में इन पेंटिंग्स को बनाया जाता है मदूबनी शहर के अगर आप रेल्वे स्टेशन को देखेंगे तो वहां पर भी ये पेंटिंग्स बनाई गई है ये काफी कलरफुल पेंटिंग्स होती है और अब इनकी जो थीम रहती है वो नेचर से इंस्पाइड रहती है और उसमें इनको जब बनाया जाता है कुछ स्पेशल ओकेजन्स होती है जिनमें इन पेंटिंग्स को बनाया जाता है जैसे कि बर् और एक बात जो बहुत इंपोर्टन के बारे में वो यह है कि इन पेंटिंग्स के अंदर जो भी स्ट्रक्चर बनाया जाता है उसका एक Tod G सीम्बanki मेनिंग होता है जैसे की हार्वेस्ट के टाइम पर या एक फार्मिंग एक अइक्डिविटी के लिए संढ वह वो बहुत important होता है, तो sun को harvest से या farming से related किया जाता है, तो उसका मतलब ये होता है, fish जो होती है, fish बहुत famous है वदूबनी structures में, उसका मतलब होता है good luck और fertility, तो ये होता है इनका symbolic meaning, उसके बाद ये जो paintings होती थी, ये usually women बनाया करती थी, and traditionally तो इनको walls पर बनाया जाता था, लेकिन अब time के साथ साथ इनको paper, cardboard और कपडों पर भी बनाया जाता है, बनाने के लिए इन paintings के लिए जो traditional method होता था, उसमें base color जो होता है, background color जो होता है, वो mud यानि मिट्टी या cow dung के paste से बनाया जाता था, एक lep type का बनता था, उस lep को लगाने के बाद, natural colors यूज करते थ राइस का paste बना कर यूज करते थे, और उससे इसको color किया जाता था, एक चीज और जो important है, जो आप देखते ही, आप समझ जाएंगे कि ये मदूबनी painting है, सबसे पहली कि एक तो इसमें कोई shading नहीं होती, दूसरा, इनके अंदर एक double line border होता है, black color से double line का border हमेशा मदूबनी painting के अंदर आपको दिखेगा, और जो structures होते हैं, वो बहुत ही bold होते हैं, colors काफी vibrant और bright colors यूज करे जाते हैं, और ये जो paintings होती है, इन में जो gaps रहते हैं, उनको बहुत अच्छे से fill किया जाता है, floral patterns से, या animal structures से, तो काफी भरी वी सी painting आपको दिखेगी, मदूबनी painting, मद काफी फेमेस हुई, जब जगदंबा देवी, जितबारपूर वायन पीरिड के टाइम पे हुआ था, जब जो मिधिला के राजा थे, उन्होंने श्री राम और सीता जी के विवहा पर वहा के राजे के लोगों को बोला था, कि अपने दिवारों को और दर्वाजों को किया था, 1970 में मदूबनी पेंटिंग्स काफी फेमेस हुई, जब जगदंबा देवी, जितबारपूर विलेज की जो है, उन्होंने, उनको प्रेजिडेंट अफ इंडिया ने ओनर किया था, अवार्ड के साथ, उसी के साथ साथ और भी पहुत सारे मदूबनी आर्टिस्ट जिनमें कि बुआ देवी, सीता देवी, भाटी दयाल जैसे नाम बहुत प्रचलित हैं, ये क्योंकि पेंटिंग एक पर्टिकलर रीजन में बनाई जाती है, और वहीं कि एक खूबी या खासियत रही है, तो इस पेंटिंग को जोग्रिफिकल इंडिकेशन का टैग भी मिला पड़ी और मैंने उसको किस तरीके से बताया, उसका मैं पूरा आपको डिटेल व्यू दूंगी, तो मदुवनी पेंटिंग बनाने के लिए, मैंने जिन जिन चीजों का इस्तमाल करा है, उनमें सबसे पहले है, आप कोई भी स्ट्रक्चर ले लीजे, या तो आप दिवार क क्लीन कर लीजे, जहां आपको बनानी है, या कोई कार्ट बोर्ड का पीस या कपड़ा, उसके बाद आपको पेंटिंग कलर्स की ज़रूरत पड़ेगी, मैंने इसके ले यूज करे हैं, एक्रेलिक कलर्स जो फेविक्रिल कंपनी के आते हैं, और यह बहुत ईजी ली अवेल आप यह दिहान रखें कि आपको एक थोड़ी बारीक वाली पेंट पर सकते हैं, क्योंकि हमें काफी डीटेल स्ट्रक्चर बनाने होते हैं, और एक मास्किंग टेप अगर आप वाल पे बना रहे हैं, तो क्योंकि वाल पर हम लोगों को डीमार्केट करना पड़ता हैं, एक रफ स्केच पहले बना बनाएं, और अगर आप फिर्स टाइम बना रहे हैं, तो आप कोशिश करें कि आप पहले पेंसल से रफ स्केच बना लें, ऐसा कि मेरा रफ स्केच मधुवनी पेंटिंग का तयार हो चुका हैं, जिसमें मैंने एक सन को डिपिट किया हैं, अब मै उसके अंदर डिजाइन के अकॉर्डिंगली कलर फिल करना स्टार्ट करूंगी जैसा कि आप देख सकते हैं कि मेरी मदूबनी पेंटिंग कम्प्लीट हो गई है और जो भी चीजे मैंने आपको डिटेल्स बताई थी वो सब आप इसके अंदर देख सकते हैं जैसे कि काफी बोल्ड यूज कलर्स का डबल लाइन बॉर्डर और फिलिंग जो करी गई है वो फ्लॉरल पैटेंज और अनिमल्स की शेप से कम्प्लीट कर दी गई है और सन का स्टॉक्चर मैंने बनाया है तो आप इसको देख सकते हैं और इसी तरह आप भी अपने घर पर ट्राइ कर सकते हैं एक मदूबनी पेंटिंग को बनाने का पेंटिंग बनाते टाइम अगर आपको कोई भी प्रॉबलम होती है या आपको कोई एडवाइस लेनी है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं मैं रिप्लाइ करूँगी और आपकी हेल्प करने की पूरी कोशिश करूँगी एक इंपोर्टन बात घर पर रहें, सुरक्षित रहें, जैहंद